सबसे पहले बात कर लेते हैं बर्मिंघम की। कॉमनवेल्थ गेम्स वहां पर लगातार जारी हैं। भारत को तैराकी में यानी कि स्विमिंग में पदक मिलने की उम्मीद नजर आ रही है। तैराकी में इतिहास रचने की ओर भारत आगे बढ़ रहा है। आज Shrihari Natrajan भारत को गोल्ड मेडल दिला सकते हैं, ऐसी उम्मीदें हैं। मेंस सौ मीटर बैक स्ट्रोक इवेंट के सेमीफाइनल में जीत दर्ज कर ली है नटराजन ने। चौवन सेकंड का समय निकालकर फाइनल में जगह बना ली। आज देर रात श्रीहरि का मेडल के लिए मुकाबला होगा और उम्मीद यही कि गोल्ड मेडल इसी के साथ भारत आएगा। कॉमनवेल्थ गेम्स में भारत को स्विमिंग में पदक मिलने की उम्मीद। Shrihari Natrajan जो कि फाइनल में अपनी जगह बना चुके हैं, आज देश को गोल्ड दिला सकते हैं। तो बाईसवें कॉमनवेल्थ गेम्स का आज दूसरा दिन है और मीराबाई चानू से भी मेडल की आस लगाई जा रही है। पहले दिन भारत की अच्छी शुरुआत रही। बॉक्सिंग में शिव थापा ने पैंसठ किलो वेट कैटेगरी में पाकिस्तानी प्रतिद्वंदी को हरा दिया है। बैडमिंटन के मिक्स्ड टीम इवेंट में भी भारत ने पाकिस्तान को करारी मात दी है। आपको बता दें कि महिला हॉकी में भारत ने पहले मैच में घाना को पांच शून्य से हराया। टेबल टेनिस में महिला और पुरुष टीम ने अपने मुकाबले जीत लिए हैं। तो भारत की अच्छी खासी शुरुआत। बाईसवें कॉमनवेल्थ गेम्स की हम बात करें, तमाम वो गेम्स जिसमें भारत पदक लेने की ओर आगे बढ़ रहा है। ये अपडेट आपकी टीवी स्क्रीन पर ग्राफिक्स के जरिए भी हम आपको दिखा रहे हैं। मीराबाई चानू से मेडल की आस है। साथ ही शिव थापा भी बहुत ही बेहतरीन प्रदर्शन, पैंसठ के जी वेट कैटेगरी में पाकिस्तानी प्रतिद्वंदी को हराया है और मेडल की उम्मीद उनसे भी लगाई जा रही है। तो महिला हॉकी में भी भारत ने पहले मैच में घाना को पांच शून्य से मात दे दी है। टेबल टेनिस में महिला और पुरुष टीम ने अपने मुकाबले जीत लिए हैं।